हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exist Academy में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी Exist Academy के साथ बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। आपको पता है कि static gk classes continue cover कर रहे हैं हम लोग और आज उसी के एक नेक्स्ट सेशन के साथ उपस्थित हुए हैं। और आपको ये पता है कि ये static gk आपके परीक्षा के लिए कितनी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये क्वेश्चन आपके किसी न किसी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं और कहीं ना कहीं पूछे भी गए हैं। और आप पेन कॉपी लेकर हमारे साथ बैठ जाइए, इसको नोट डाउन करिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों, अगर आपको अपना कल बेहतर बनाना है ना, तो आज आपको बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप नहीं मेहनत करेंगे तो आपसे ज़्यादा मेहनत करने वाले लाखों लोग पड़े हुए हैं और जब तक आप उन लाखों लोगों को पीछे करने की क्षमता नहीं रखते हैं तब तक आप सिलेक्ट नहीं हो पाएंगे। आपको एक पद के लिए लाखों लोगों को पीछे करना पड़ेगा। और बच्चा ये ध्यान देना, हमेशा सफलता उसी को मिलती है जो सच्चे मन से मेहनत करता है। नहीं तो बहुत सारे लोग कंपटीशन की तैयारी करते हैं। और आपको पता है कि हमेशा सफलता मेहनत, बलिदान, त्याग सब कुछ मांगती है। और हम कह रहे हैं जिस दिन आपको अपनी मेहनत से इतना ज़्यादा लगाव हो जाएगा, इतनी इतना ज़्यादा प्यार हो जाएगा, आप उसके प्रति इतना ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाएंगे अपनी मेहनत और पढ़ाई के प्रति, सफलता आपकी कदम चूम लेगी। क्योंकि बच्चा सफलता उन्हीं को मिलती है जो मेहनत करते हैं। ऐसे बैठ के देखने से सफलता नहीं मिलती है। बातें समझ में आई? तो इन सब चीज़ों को आप लोग फोकस करिए और क्लास को अच्छी तरीके से कवर करने की कोशिश करिए। और अगर आपको क्लासेस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक किया करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर नए हैं, और वीडियो को शेयर ज़रूर करा करिए, तब कि आपके माध्यम से या हमारे माध्यम से उन ज़रूरतमंद बच्चों तक ये क्लासेस पहुंच जाएं जिनके पास पेड बैच लेने की क्षमताएं नहीं हैं और वो भी अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं। आप अपने लक्ष्य के प्रति इतना ज़्यादा जोश जुनून अपने अंदर भर लीजिए कि आपको वो लक्ष्य बिल्कुल आसान सा लगने लगे। इतना ज़्यादा पढ़ लीजिए कि चीज़ें आप ऐसे देखते ही टिक कर जाइए क्वेश्चंस। और ये कब संभव होगा? जब आप लगातार मेहनत करेंगे तब। बिना मेहनत के आजकल ज़माने में कुछ नहीं मिलता है, ये जान लीजिएगा आप लोग। और एक टीचर का काम होता है कि अपने बच्चों को समझाना। क्यों? क्योंकि दोस्तों, अगर आपको अपना कल अच्छा बनाना है ना, कल को अच्छे तरीके से जीना है, तो आज आपको जी तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी। और जब तक आप जी तोड़ मेहनत नहीं करेंगे तब तक आपका कुछ नहीं होने वाला है। अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करना है जो आपके प्रति उन लोगों ने देख रखा है कि हाँ, मेरा बेटा, मेरी बेटी मेरे सपनों को ज़रूर पूरा करेगी। उस माँ की आंखों को देखिए जो आपके प्रति सफलता के सपने संजोए बैठी हुई है।
तो अगर आप अपने और अपनों के सपनों को पूरा करना चाहते हैं तो जी तोड़ मेहनत करिए, सबको पीछे छोड़ दीजिए। और अगर मेरे द्वारा समझाई गई बातें आपको समझ में आ रही हैं तो मुझसे प्रॉमिस करिए और अपनी पेन कॉपी लेकर बैठ जाइए और कंटिन्यू जब तक ये क्लास लास्ट तक ना खत्म हो जाए तब तक पढ़ाई करिए। और मैं कह रहा हूं कि static gk की एक एक क्लासेस आपकी किसी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हम कह रहे हैं क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फंसेंगे, तो अब देरी न करते हुए पेन कॉपी उठाइए और हमारे साथ इसको कंटिन्यू शुरू करते हैं, क्योंकि ये श्रृंखला आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और देरी न करते हुए इस श्रृंखला का पहला क्वेश्चन कवर करते हैं। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होते चले जाएंगे। तो आइए इस श्रृंखला का पहला क्वेश्चन देखते हैं और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, हैली धूमकेतु लगभग कितने वर्षों के कितने वर्षों में एक बार दिखाई देता है? हैली धूमकेतु कितने वर्षों में एक बार दिखाई देता है? ओके, तो देखो दोस्तों, ऑप्शन ए है अड़तालीस, बी है चौरासी, सी है चौबीस और डी है छिहत्तर। तो option number D is right. कितने वर्षों में दिखाई देता है? ये छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है। अब यहाँ कह रहा है कि हैली धूमकेतु लगभग छिहत्तर वर्षों में एक बार दिखाई देता है। इसका नामकरण ब्रिटेन के खगोल शास्त्री एडमंड हैली ने या एडमंड हैली के नाम पर किया गया है, जिन्होंने इसे सत्रह सौ पाँच ईस्वी में खोजा था। जिन्होंने इसे कब खोजा था? सत्रह सौ पाँच ईस्वी में। और ये देखिए एक इमेज के माध्यम से आपको ये चीज़ें दर्शाई गई हैं या दिखाई गई हैं। ओके, हैली धूमकेतु देखो दिखाया गया है। ठीक, अब सबसे पहली बात ये भी ध्यान दीजिएगा कि अगर कह दिया जाए इसे लास्ट टाइम, अंतिम समय इसे कब देखा गया था, तो उन्नीस सौ छियासी में देखा गया था। उन्नीस सौ छियासी में अंतिम बार देखा गया। कब देखा गया था? उन्नीस सौ छियासी में अंतिम बार देखा गया था। ठीक है, और अगर कह दिया जाए अब कब देखा जाएगा, तो लगभग उन्नीस सॉरी दो हज़ार बासठ, लगभग दो हज़ार बासठ या इकसठ के करीब इसे देखा जाएगा। दो हज़ार बासठ के समथिंग इसे देखा जाएगा या इकसठ के समथिंग इसे देखा जाएगा।
ओके, कब देखा जाएगा? दो हज़ार बासठ में। लास्ट टाइम कब देखा गया था? उन्नीस सौ छियासी में। अब ये जो धूमकेतु होते हैं इन्हें पुच्छल तारा भी कहा जाता है, पुच्छल तारा भी कहा जाता है। ये बर्फ और धूल के कणों से बने होते हैं जो सूर्य के चारों ओर घूमते रहते हैं। जो क्या करते हैं, ऐसे सन के चारों ओर क्या करते हैं, राउंडिंग करते रहते हैं। सन के चारों ओर क्या करते रहे, ऐसे ऐसे राउंडिंग करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो बातें समझ में आ गई यहाँ पे। अब अगर पूछा जाए सौरमंडल, सोलर सिस्टम, सौरमंडल में आपके आठ ग्रह हैं। कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह हैं और एक आपका तारा है अर्थात सूर्य। और अगर कह दिया जाए कि सौरमंडल का सबसे जो बड़ा ग्रह है तो वह है आपका बृहस्पति। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति और सबसे छोटा ग्रह बुध है। यहाँ पे देखिएगा, अगर आपको ऐसा हम समझा दें कि ये क्या है आपका सूर्य है, ये क्या है, सन है, सूर्य है, क्या है, सूर्य है। यहाँ पे एक छोटा सा ग्रह बनाते हैं, ये क्या है, बुध है। बुध के बाद क्या आता है, शुक्र। शुक्र के बाद पृथ्वी, फिर आता है आपका मंगल ग्रह। कौन सा? मंगल। मंगल के बाद सबसे बड़ा कौन सा होता है? बृहस्पति। फिर कौन आता है? शनि, फिर अरुण, और ये हो गया वरुण। तो इतनी चीजें आप ध्यान दीजिएगा। कितने ग्रह हो गए आपके? आठ ग्रह हो गए। ओके, चार इधर चार इधर। अब जो इधर है मंगल से इस साइड के जो ग्रह होते हैं या मंगल से लेकर यहाँ तक, इनको बोला जाता है आंतरिक ग्रह, इनर प्लेनेट, ठीक है। और इस साइड के जो होते हैं बृहस्पति से लेकर वरुण तक ये होते हैं बाह्य ग्रह, बाह्य ग्रह या इनको जोवेनियन ग्रह बोला जाता है। और इधर वालों को आंतरिक या पार्थिव ग्रह बोला जाता है, चाहे आंतरिक बोलिए चाहे पार्थिव ग्रह बोलिए। और इधर वाला बाह्य ग्रह या जोवेनियन, ठीक है। अब सौरमंडल का सबसे बड़ा कौन सा है? तो बृहस्पति है। और सबसे छोटा कौन है? शुक्र है, सॉरी बुध है। सन हो गया, मरकरी हो गया, वेनस हो गया, अर्थ हो गया, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है और आपका नेपच्यून है। इतनी चीजें क्लियर हुई, ठीक है। अब सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है। सबसे छोटा कौन सा है? बुध है। और सन क्या है? सन इज ए स्टार, ये एक तारा है जो सौरमंडल का मुखिया होता है। बातें समझ में आ रही हैं? अगर आपसे कह दिया जाए कि कौन से दो उपग्रह ऐसे हैं, सॉरी ग्रह ऐसे हैं जिनके उपग्रह नहीं है, तो एक आपका हो गया ये बुध और एक आपका हो गया शुक्र। इन दोनों के कोई उपग्रह नहीं है, इनके उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। मंगल के आपके दो उपग्रह, पृथ्वी का एक उपग्रह, पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, मंगल के डेमोस और फोबोस है।
इतनी चीजें क्लियर हुई, किसी को कोई दिक्कत? आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है बच्चा आपका, कह रहा है कि भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो देखो भैया, ऑप्शन ए है यूनाइटेड किंगडम यानी यूके, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए, सोवियत संघ यानी यूएसएसआर और ऑस्ट्रेलिया। तो कहाँ से लिए गए भैया? तो सोवियत संघ से लिए गए हैं, ठीक है। और अगर कह दिया जाए कि मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन का में है, ठीक, और इसको अंगीकृत संविधान में नहीं थे ये, इसे बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जोड़ा गया था और ये मूल कर्तव्य पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिए गए हैं। कितनी चीज़ क्लियर हुई? आइए थोड़ा सा हमारे साथ जान लेते हैं कुछ चीज़ें और। देखो, अब जब आपका मूल संविधान बना था, मूल संविधान में कोई मौलिक कर्तव्य नहीं था, मूल संविधान में एक भी मौलिक कर्तव्य नहीं थे, लेकिन सुनिएगा, लेकिन सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत, लेकिन सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत 10 मौलिक कर्तव्य, मूल कर्तव्य जोड़े गए या मौलिक कर्तव्य जोड़े गए, 10 मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। कितने मौलिक कर्तव्य जोड़े गए? 10। कब? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत। लेकिन जबकि सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने 8 मौलिक कर्तव्यों की सिफारिश की थी। ओके, अब फिर ध्यान देना, अगर कह दिया जाए वर्तमान में कितने हैं, तो वर्तमान में भैया 11 मौलिक कर्तव्य हैं। कितने हैं? 11। तो अब आपके मन में ये चल रहा सर 11वां कब जोड़ा गया था? तो 11वां जो मौलिक कर्तव्य है, 11वां सन 2002 में छियासीवें, छियासवें संविधान संशोधन के तहत, के तहत जोड़ा गया था। बातें समझ में आ गई? तो प्रेजेंट टाइम में या वर्तमान समय में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है? ग्यारह, ग्यारह है। और कहाँ से लिए गए थे? तो सोवियत संघ रूस से लिए गए थे। अगर कह दिया जाए कि मूल संविधान में कितने थे तो एक भी नहीं था, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 और सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्य 10 जोड़े गए और 11वां जोड़ा गया 2002 में छियासवां संविधान संशोधन के तहत। ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक।
ओके बच्चा, चलो। और ये यहाँ पे देख लीजिएगा, ये देखिए आपका मैप बना हुआ है, ठीक है, ये आपका मैप बना हुआ है यूएसएसआर, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है? यूएसएसआर, सोवियत संघ, रूस यानी रशिया, ठीक है। और रूस की राजधानी क्या है? मास्को। और मुद्रा क्या है? रूबल। ओके, संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या लिए गए हैं? मौलिक कर्तव्य लिए गए, राष्ट्रपति शासन लिया, सॉरी वो मूल अधिकार लिए गए, राष्ट्रपति शासन लिया गया, राष्ट्रपति महाभियोग लिया गया, सब कहाँ से लिए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं। ओके, आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, कह रहा कि प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्ण युग कहा जाता है? प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्ण युग कहा जाता है? Option A Maurya, option B Shunga, option D Gupta, option C Gupta, option D Magadh. तो भैया देखो कौन सा? गुप्त। कौन कहा जाता है? गुप्त वंश जो है स्वर्णकाल कहा जाता था। अगर आप प्राचीन काल में गुप्त वंश का शासन 1319 से 525 ईस्वी, सॉरी 550 ईस्वी था, ठीक, इसे स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। गुप्त वंश की स्थापना श्रीगुप्त ने की थी, ठीक। करा इस काल साहित्य, धर्म, आर्थिक क्षेत्र और भारत में अभूतपूर्व उन्नति की थी। और शुंग वंश जो था वो इतने बीसी से इतने बीसी था, इस काल में अधिक उन्नति हुई थी, ठीक। मौर्य वंश जो था वो 323 बीसी से एक सौ चौरासी बीसी था। उत्तर भारत में एक शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना सर्वप्रथम इसी में किया गया था। और मगध साम्राज्य की स्थापना सर्वप्रथम हर्यक वंश के राजा बिंबिसार ने किया था। अब दोस्तों जहां तक की बात आती है हर्यक वंश की, हर्यक वंश, हर्यक वंश को ही पितृहंता वंश कहा जाता है। पितृहंता क्यों? क्योंकि इसमें ज़्यादातर शासक अपने पिता को मार के बने, जैसे बिंदुसार, बिंदुसार तो चला जाएगा मौर्य वंश में, बिंबिसार। अब ये जो बिंबिसार था इसके लड़के अजातशत्रु ने इसी को मार दिया था। अजातशत्रु को उसके लड़के उदयन ने मारा था, ठीक है। तो इसमें ज़्यादातर जो बच्चे थे उन्होंने अपने पिता को ही मारकर सत्ता हासिल की थी। तो देखो भैया, अभी जो मगध था, मगध के बारे में बता दिया गया। मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? मौर्य वंश की, तो मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से, किसकी सहायता से? चाणक्य की सहायता से की थी। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। बात समझ में आ गई। अब जो चंद्रगुप्त मौर्य थे, चंद्रगुप्त मौर्य का लड़का, चंद्रगुप्त मौर्य के लड़के थे बिंदुसार, बिंदुसार के लड़के थे अशोक सम्राट। अब एक बहुत फेमस युद्ध पूछा जाता है कलिंग का युद्ध, बच्चा इसको जरूर नोट करिएगा, यहां से क्वेश्चन बनते हैं। कलिंग का युद्ध, कलिंग युद्ध 261 ईसा पूर्व में कब हुआ था? 261 ईसा पूर्व में हुआ था, अशोक ने लड़ा था। और इस युद्ध को अशोक ने बहुत आसानी से जीत भी लिया था, कलिंग पे अधिकार भी कर लिया था। लेकिन इस युद्ध में इतना ज़्यादा लोग मारे गए थे जिस कारण अशोक का हृदय द्रवित, द्रवित हो गया और उसने कभी ना युद्ध करने का निर्णय लिया। अब अशोक कलिंग युद्ध के पहले शैव धर्म को मानता था, लेकिन इसने बाद में कौन सा धर्म अपना लिया? बौद्ध धर्म। और इसने बौद्ध धर्म की दीक्षा एक उपगुप्त नामक बुद्ध गुरु से ली थी। और असी अशोक की इस कलिंग विजय का उल्लेख जो है अशोक के तेरहवें अभिलेख में मिलता है, तेरहवें अभिलेख में मिलता है। किस अभिलेख में? तेरहवें। और अभिलेखों का अध्ययन एपी, एपिग्राफी कहलाता है। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? एपिग्राफी कहलाता है। बातें समझ में आ रही हैं यहाँ तक? कोई दिक्कत किसी को? ओके, चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक। और कलिंग भैया अगर देखना है तो ये आपका उड़ीसा है, यहाँ पे ये देखो हम हाईलाइट कर रहे हैं, मैप है एक, इस मैप में यहाँ पे समथिंग पड़ेगा आपका उड़ीसा, ठीक है। और उड़ीसा में ही आपका कलिंग पड़ता था। अच्छा, अगर आपसे कह दिया कलिंग को सबसे पहले किसने जीता था, तो कलिंग को दोस्तों सबसे पहले नंद वंश के राजा महापद्म नंद ने जीता था। लेकिन जब नंद वंश फिनिश हो जाता है घनानंद के बाद, तो फिर कलिंग अपने आप को स्वतंत्र कर लेता है और बाद में फिर कलिंग पे अशोक विजय करते हैं, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। और बच्चा अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अगर आप वीडियो को शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, तो इससे हम लोगों को थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, जिससे आपके लिए और अच्छा से अच्छा करने की कोशिश करते हैं। और हम फिर कह रहे हैं कि अगर आप हम लोगों के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते रहेंगे और अपनी प्रतिक्रिया देते रहेंगे तो हम लोग आपके लिए और अच्छा से अच्छा करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको क्लासेस समझ में आती हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, कर दिया करिए जी सर हमें क्लासेस समझ में आ रही हैं, और अगर कोई दिक्कत है तो आप वहाँ बता सकते हैं, ठीक है। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। करा निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं? किसकी नियुक्ति भैया भारत के राष्ट्रपति करते हैं? तो देखो, महा भारत के महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की, राज्यपाल की, उपरोक्त सभी की। तो बच्चा इसमें सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, इन सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति कर सकता है, ठीक है। करा कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी, महान्यायवादी अर्थात अनुच्छेद 76 के अनुसार, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अनुच्छेद 148 के अनुसार और राज्यपाल अनुच्छेद 155 के अनुसार किसकी नियुक्ति की जाती है? तो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 152 क्या कहता है एक बार जान लीजिएगा। अनुच्छेद एक सौ बावन, इसमें राज्य शब्द को परिभाषित किया गया है, राज्य शब्द को परिभाषित किया गया। ठीक, अगर कह दिया जाए आपसे अनुच्छेद एक सौ तिरपन, तो भारत का, सॉरी, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, और या दो से दो या दो से अधिक राज्यों का एक राज्यपाल होगा। ठीक है, थोड़ा सा राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद जान लेते हैं। राष्ट्रपति के लिए अनुच्छेद बावन सबसे पहले आता है। अनुच्छेद बावन, भारत का एक, भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अब अनुच्छेद तिरपन कहता है कि कार्यपालिका की शक्ति, कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। फिर आता है अनुच्छेद इकसठ, राष्ट्रपति से बहुत इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद इकसठ, राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति पर महाभियोग, राष्ट्रपति क्या लगाया जाता है? महाभियोग। अनुच्छेद बासठ कहता है, अनुच्छेद बासठ क्या कहता है? राष्ट्रपति पद की पूर्ति, रिक्त पद की पूर्ति, रिक्त पद की पूर्ति। और अगर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है अनुच्छेद बहत्तर, यहीं भी लिख लीजिएगा, अनुच्छेद सेवेंटी टू, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति। और अगर कह दिया जाए राज्यपाल तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत राज्यपाल की क्षमादान शक्तियां निहित हैं। और इस समय वर्तमान भारत के राष्ट्रपति कौन है? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। कहाँ की हैं? उड़ीसा के मयूरभंज की हैं। ठीक है, और ये सबसे कम उम्र की महिला राष्ट्रपति है। कौन? द्रौपदी मुर्मू। आते भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तुलसीदास किसके समकालीन थे? अकबर तथा जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, बाबर तथा हुमायूं। तो भैया तुलसीदास जी जो थे वो अकबर तथा जहांगीर के समकालीन थे। ठीक है, करा महात्मा तुलसीदास ने अवधी भाषा में रामचरितमानस, रामलला नहछू, रामचरितमानस अवधी भाषा में, रामलला नहछू ब्रज भाषा में और विनय पत्रिका की रचना की थी। और इनका साहित्यिक में बड़ा योगदान था। ये भक्ति राम के, राम भक्ति के शाखा के कवि थे। ठीक है, अब जो रामचरितमानस है श्री रामचरित मानस बच्चों इसमें लगभग चौबीस हजार श्लोक हैं। कितने श्लोक हैं? चौबीस हजार श्लोक हैं, ठीक है। और अगर कह दिया जाए कि रामचरितमानस किस भाषा में है, तो अभी आपको बताया गया अवधी भाषा में है। इसमें कांड कितने हैं? तो रामचरितमानस में आपके कुल सात कांड हैं। कितने? सात कांड। सुनिएगा, बाल कांड, कितने कांड है? सात कांड। बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, किष्किंधा कांड, फिर आपका आता है सुंदर कांड, यहाँ से सुंदर कांड, फिर आपका आता है लंका कांड या युद्ध कांड बोलते, और एक आता है उत्तर कांड। कितने कांड है? सात। एक दो तीन चार पाँच छः सात। ये पहला, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात। इनमें सबसे बड़ा कांड है आपका बाल कांड और सबसे छोटा आपका है किष्किंधा कांड, ठीक है। सबसे बड़ा कौन सा है? बाल कांड, और सबसे छोटा कौन सा है? किष्किंधा कांड। कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला, अगला क्वेश्चन कर, ये यहाँ पे देख लीजिए, देखिए ये जहांगीर की इमेज बनाई गई है, इधर आपके अकबर की बनाई गई। और अकबर बच्चा ये ध्यान देना, हिस्ट्री में मात्र एक ऐसा शासक था, ये जो अकबर है ना, ये अनपढ़ शासक था। कैसा शासक? अनपढ़ था, लेकिन ये कहने का मतलब नंगाड़े बजाता था, नगाड़े, ठीक है। और इसके काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। किसके? अकबर के शासनकाल को। बात समझ में आ गई? आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है, आनंद मठ, आनंद मठ उपन्यास की कथा वस्तु आधारित है, किस पर आधारित है? ऑप्शन ए चुआर विद्रोह पर, सन्यासी विद्रोह पर, पा, पालीगर विद्रोह पर, तालुकदारों के विद्रोह पर। तो भैया ये जो आनंद मठ है ना, सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। किस पे? सन्यासी विद्रोह। कह रहा बंगाल में अंग्रेजी राज स्थापित होने से तथा उसके कारण नई अर्थव्यवस्था के स्थापित होने से जमींदार, कृषक, शिल्पी सभी नष्ट हो गए, ठीक है। और बाद में क्या हुआ कि 1770 में बंगाल में क्या पड़ा? भीषण अकाल पड़ा, और इसे भी लोगों ने अंग्रेजों की ही देन माना, ओके। और बाद में कहा गया भैया कि इसमें क्या किया गया, तीर्थ स्थानों पर आने जाने पर रोक लगा दिए, जिस कारण सन्यासियों ने क्षुब्ध होकर विद्रोह कर दिया। इसमें सन्यासी शामिल थे, ठीक। और ये बड़ी बहादुरी से लड़े, लेकिन वारेन हेस्टिंग ने इनके विद्रोह को क्या कर दिया था? <coughs> दबा दिया। किसने दबा दिया? वारेन हेस्टिंग ने। और सन्यासी विद्रोह का उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी के कहाँ मिलता है? आनंद मठ उपन्यास में मिलता है। अर्थात आनंद मठ किसने लिखा था भैया? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने लिखा था।
ठीक है, तो यहाँ तक कोई दिक्कत? तो कह दिया जब बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ में किसका उल्लेख मिलता है, तो आप बताओगे सन्यासी विद्रोह का। आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये देखिए सन्यासी बने हुए हैं यहाँ पे, ठीक है, इन्हीं लोगों ने कहने वाला सन्यासी विद्रोह का नेतृत्व किया था। ठीक, आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका कि कुंडल, कुंडलपुर जन्म स्थान किसका है? कुंडलपुर किसका जन्म स्थान है? या कुंडग्राम, ठीक है, कुंडग्राम भी इसको बोलते हैं। तो किसका जन्म स्थान है भैया? सम्राट अशोक का, ये हो नहीं सकता। गौतम बुद्ध, ओके, महावीर स्वामी, चैतन्य महाप्रभु। तो भैया किसका? महावीर स्वामी का है। किसका है? महावीर स्वामी। कहा महावीर स्वामी का जन्म पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व वैशाली के निकट कुंडग्राम या कुंडलग्राम में हुआ था, और गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ में कपिलवस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। बातें समझ में आ गई। अब ध्यान ये दीजिएगा कि जो महावीर स्वामी थे, महावीर स्वामी, इनके जो बचपन का नाम था वो था वर्धमान, वर्धमान था। और बुद्ध के बचपन का नाम, जो भगवान बुद्ध थे, भगवान बुद्ध, भगवान बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। और इनको लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है। बुद्ध को क्या कहा जाता है? Light of Asia. अब ध्यान ये देना है कि देखो गौतम बुद्ध ने अपना जो पहला उपदेश दिया था ये पाली भाषा में दिया था। बुद्ध ने पहला उपदेश, पहला उपदेश किस भाषा में? पाली भाषा में दिया था। और अगर कह दिया जाए महावीर स्वामी ने, महावीर स्वामी ने, महावीर स्वामी ने प्राकृत भाषा, प्राकृत भाषा में दिया था अपना पहला उपदेश। और इन्होंने बुद्ध ने किस भाषा में? पाली भाषा में अपना पहला उपदेश दिया था। ये देखिए दोस्तों, ये भगवान बुद्ध की प्रतिमा आपके सामने दिखाई गई है। ठीक है, आप लोग देखते हो कि जो भगवान बुद्ध हैं, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इनके सर के ऊपर देखो ये कुछ ऐसे झल्ले टाइप में बने हैं ना, छोटे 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 छोटे, इनके सर के ऊपर देखिए यहाँ पे ये झल्ले टाइप में, ये क्या है? ये घोंघे हैं। ठीक है, माना जाता भगवान बुद्ध जी तपस्या कर रहे थे नदी के किनारे, इनके सर पे जाके एक घोंघा बैठ गया था, उसी को देख के बहुत सारे घोंघे बैठ गए थे। ठीक है, तो ये घोंघे उनके ऊपर जो इनको उस समय तपस्या में मतलब ठंडक दे रहे थे सर के लिए। ठीक, अगला, अगला क्वेश्चन है आपका, कह रहा है कि विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान, कच्छ का रण राष्ट्रीय उद्यान, सुंदरवन। तो भैया कौन सा है? सुंदरवन। सुंदरवन जो है सबसे बड़ा है। ठीक है, करा भारत और बांग्लादेश की सीमा पर गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर स्थित सुंदरवन विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है और सुंदरवन ही विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। सुंदरवन डेल्टा सबसे बड़ा है विश्व का। ये किन दो नदियों के तट पर है? तो गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र, इन्हीं दोनों के तट पर ये सबसे बड़ा डेल्टा स्थित है। अब ये जो भैया कच्छ का रण है ये कहाँ है? ये गुजरात राज्य में है। कच्छ का रण कहाँ? गुजरात में, जो कहने का मतलब जंगली गधों के लिए फेमस है। जंगली गधों के लिए कौन फेमस है? कच्छ का रण। और ये पूरे भारत का सबसे बड़ा जिला भी है। जंगली गधों के लिए कौन फेमस है? कच्छ का रण। और नाम दफा टाइगर रिजर्व कहाँ है? या नाम दफा ये कहाँ पे है भैया आपका? तो उड़ीसा में है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आप, सॉरी, नाम दफा आपका अरुणाचल प्रदेश में है, उड़ीसा में नहीं है। नाम दफा आपका कहाँ है? तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है। नाम दफा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो इतनी चीज़ें क्लियर हुई आपको, किसी को कोई दिक्कत बोलो जल्दी। और सुंदरवन का सुंदर नाम क्यों पड़ा? यहाँ पर सुंदरी नामक, कौन से सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं, इसीलिए इसका नाम सुंदरवन डेल्टा पड़ा। और देखो सुंदरवन डेल्टा का कुछ भाग आपको दिखाया गया, यहाँ पे देखो कुछ वृक्ष दिखाए गए ना इमेज में। ठीक है, कितना अच्छा लग रहा है ये दृश्य। ठीक, तो आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और अगर दोस्तों ये क्लास अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, और वीडियो को शेयर करिए और एक अच्छी सी नोट्स बनाते रहिए अगर आपको अपना सपना साकार करना है तो। ठीक है, आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, यह निर्णीत किया जाता है, अर्थात किसके द्वारा निर्णीत किया जाता है? तो देखो भैया, कह रहा राष्ट्रपति द्वारा, दूसरी बात लोकसभा अध्यक्ष द्वारा, वित्त मंत्री द्वारा, केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा। तो भैया किसके द्वारा? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा यह निर्णीत किया जाता है। करा संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, उसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। अनुच्छेद 111 में यह उपबंधित है कि विधेयक सदनों द्वारा पारित होने के बाद राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए रखा जाएगा। अगर इस पर लोकसभा अध्यक्ष होकर फिर राष्ट्रपति इस पर मान्यता देगा। ओके, और ये जो धन विधेयक उच्च सदन में पारित होता है। ठीक, आते हैं भैया अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है किसके निकट? चिल्का झील के निकट, गोदावरी मुहाने के निकट, महानदी मुहाने के निकट और पुलिकट झील के निकट। तो ये भैया कहाँ स्थित है? ये पुलिकट झील के निकट स्थित है। और पुलिकट झील कहाँ है? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर। ठीक, तो देखो एक पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। इसी के मुहाने पर श्रीहरिकोटा स्थित है। यहीं से कहने का मतलब प्रक्षेपण वगैरह किया जाता है। यह एक लैगून झील है खारे पानी की, जो खारे पानी की सबसे दलदली भूमि भी है। चिल्का झील यही उड़ीसा में स्थित है, जो एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और यह महानदी डेल्टा भी यहीं पर स्थित है। ठीक, तो ये देखो भैया झील दिखाई गई है। ओके, थोड़ा सा कुछ चीज़ें समझ लेते हैं झील के बारे में। और जैसे आपसे कह दिया जाए लोनार झील, लोनार झील, तो लो, लोनार झील कहाँ है? ये आपकी महाराष्ट्र राज्य में है। लोनार झील कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य में है। अगर कह दिया जाए चोलामू, चोलामू झील, चोलामू कहाँ है? ये आपकी सिक्किम में है।
सिक्किम में है। ठीक है, अगर आपसे कह दिया जाए भैया वुलर झील कहाँ है, वुलर झील ये जम्मू कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में है। अगर आपसे यहीं पे कह दिया जाए भैया कि सांभर झील, सांभर झील राजसमंद, राजसमंद इस दोनों कहाँ है? राजस्थान में है। ठीक, हिमाचल प्रदेश में आपकी रेणुका झील, रेणुका कामा चंद्रताल, चंद्र ताल कामा सूरज ताल, ये तीनों कहाँ पे हैं? ये आपकी हिमाचल प्रदेश में है। ठीक, कोई दिक्कत यहाँ तक? और बाकी जितनी ताल तलैया हैं, नैनीताल, भीम ताल, खुरपा ताल, ये माला ताल, जितनी ताल हैं वो कहाँ पे है? ताल तलैया वाली झीलें कहाँ पे हैं भैया आपकी? ज़्यादातर उत्तराखंड में। और एक है भोज ताल, वो पड़ेगी एमपी में। और जितनी नाग नागिन है, शेष नाग नागिन, ये सब झील कहाँ पे है आपकी? जम्मू कश्मीर में है। कोई दिक्कत यहाँ तक? आते क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा बेटा, कह रहा ओके बच्चा, कह रहा कि ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? तो ऋग्वेद की मूल लिपि देवनागरी, खरोष्ठी, पाली, ब्रह्मी। तो भैया ऋग्वेद की मूल लिपि जो थी वो ब्रह्मी थी। कौन सी थी? ब्रह्मी। ऋग्वेद मूल रूप से ब्रह्मी लिपि में लिखा गया। ऋग्वेद मूल रूप से किस लिपि में लिखा गया? ब्रह्मी लिपि में लिखा गया। यह प्रथम तथा सबसे प्राचीन वेद है। इसमें कुल मंडल कितने हैं? दस। सूक्तियाँ कितनी? दस सौ अट्ठाईस। और इसमें ऋचाएँ कितनी हैं हम बता दे रहे हैं, वो भी लिख लीजिएगा। इसमें ऋचाएँ जो हैं दस हजार चार सौ बासठ। कितनी है? दस हजार चार सौ बासठ स्थित हैं। और अगर कह दिया जाए कि ऋग्वेद में मंडल टोटल कितने हैं, तो भैया दस मंडल है। कितने मंडल हैं? दस मंडल। और दसवां मंडल सबसे बाद का मंडल है, इसे नवीन मंडल भी कहा जाता है। ठीक, अब ऋग्वेद पहली बात तो समझते हैं वेद हैं कितने। ठीक है, वेद आपके हैं चार। वेद कितने हैं? चार। ऋग्वेद, फिर यजुर्वेद, इससे पहले पिछली वाली क्लास में भी बताए थे सामवेद, और आपका एक लास्ट है अथर्ववेद। अथर्ववेद को सबसे नवीन नवीन वेद बोला जाता है और ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद। अब ऋग्वेद में क्या है भैया? इसमें ईश्वर महिमा का वर्णन किया गया है। यजुर्वेद में क्या है? कर्मकांड एवं बलिदान की बात की गई है। सामवेद में भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। और अथर्ववेद में जादू टोने, जैसे मम्मी लोग कहते हैं ना बच्चे को हमारे टोना लग गया है, ठीक है, तो ये सब किसमें है? ये अथर्ववेद में है। ओके, तीन चीज़ों को आप लोग ध्यान दीजिएगा। और माना जाता है कि प्रत्येक वेदों को भली भांति पढ़ने के लिए उपवेद का निर्माण किया गया था। जैसे अथर्ववेद का आपका शिल्प वेद हो गया, सामवेद का गांधर्व हो गया, यजुर्वेद का धनुर्वेद हो गया और ऋग्वेद का आयुर्वेद हो गया। ओके, और जो ऋग्वेद का तीसरा मंडल है उसके तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है। गायत्री मंत्र को लिखा किसने था? विश्वामित्र जी ने लिखा था। किसको समर्पित है? तो सूर्यदेव को समर्पित है। और ऋग्वेद के नौवें मंडल में आपका सोमदेव का वर्णन है। किसका? सोमदेव का। दसवां मंडल तीनों चारों वर्णों, तीनों वर्णों का उल्लेख करता है। दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में तीनों वर्णों का उल्लेख किया गया है, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का। ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं हम लोग बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और अगर यही पूछ लिया जाए कि ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी, तो सबसे पवित्र नदी है भैया सरस्वती। इसको इसमें नदीतमा या देवीतमा कहा जाता है, नदियों की माँ। ठीक है, और अगर कह दिया जाए सबसे ज्यादा बार उल्लेखित, सबसे ज्यादा बार उल्लेखित है आपकी सिंधु नदी। सिंधु नदी का उल्लेख बहुत बार किया गया है। अगर कह दिया जाए गंगा नदी का, तो गंगा नदी का उल्लेख ऋग्वेद में ओनली वन टाइम, एक बार किया गया है। और अगर कह दिया जाए यमुना नदी का उल्लेख, तो यमुना नदी का यहाँ पे तीन बार उल्लेख किया गया है। कोई दिक्कत? ओके, आते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लग रही हो, क्लासेस आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो, तभी वीडियो शेयर करना, नहीं शेयर भी मत करना। ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं तो शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपके जो दोस्त हैं, जो पैसे जिनके पास नहीं है पेड बैच लेने के, कम से कम उन तक ये चीज़ों को पहुंचाइए, ताकि वो भी आपके एहसान मानने के लिए रेडी रहें कि हाँ कम से कम आपने हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भेजी तो, और आप हमसे जुड़े रहेंगे तो आपको ऐसे इंपॉर्टेंट क्लासेस मिलती रहेंगी। कह पीला बुखार, पीत ज्वर मुख्य रूप से इंसानों के बीच किससे फैलता है? अब बताओ भैया पीत ज्वर किससे फैलता है? मादा मच्छर के काटने से, नर मच्छर के काटने से, पानी से, वायु से। तो भैया पीत ज्वर मादा मच्छर के काटने से होता है। किससे? मादा, फीमेल मॉस्कीटो, ठीक है, इसके काटने से होता है। कह पीला बुखार या पीत बुखार ये मुख्य रूप से क्या होता है? मुख्य रूप से इंसानों में मादा मच्छर के काटने से फैलता है। और मादा मच्छर में इजिप्ट एडीज इजिप्टी नामक मच्छर होता है जो इस बीमारी के वाहक होते हैं। इसमें तेज बुखार, यकृत को हानि, इसमें प्रायः रुधिर अल्पता यानी एनीमिया और अंत में रुधिर स्राव हो जाता है। बात समझ आ गई नहीं? रुधिर की कमी होने लगती है। और दोस्तों मेल कभी नहीं काटता, ये ध्यान देना, मेल मच्छर कभी काटता नहीं है। उसका कारण आपको समझाते हैं, आइए हमारे साथ समझने की कोशिश करिए। तो देखो आप ये देखो एक इमेज बनी है ना, देखो मच्छर की, इसमें एक महिला वाली मच्छर है, मतलब फीमेल। देखो एक ये डंक डंक निकाले है सुई के जैसे, और ये आपके बॉडी में चुभो रही है, मतलब आपकी बॉडी क्या किसी व्यक्ति की ये बॉडी है उसमें अपने डंक को चुभो रही है। और यही डंक मेल मच्छर में नहीं पाया जाता है, इसलिए मेल मच्छर काटती ही नहीं है।
और आपको समझाते हैं महिला मच्छर काटती क्यों है। अब फीमेल के पास एक प्रॉब्लम होती है, क्या प्रॉब्लम होती है? जब वो कहने का मतलब अंडे देने वाली होती है, ठीक है, तो उसके बच्चे के पालन पोषण के लिए उसे ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, और जब ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो भाई वो अपना ब्लड तो देगी नहीं, वो अपने इंसानों के पास आएगी और उनका ब्लड लेके जाएगी, अपने बच्चों को खिलाई पिलाएगी, ठीक है, अपने अंडों का सेवन करेगी, ठीक। तो इसी कारण फीमेल मच्छर काटती है। अब मेल क्या करता है, मेल के बारे में सुनिएगा। मेल भैया जैसे घर के आदमी नहीं ए, महिलाओं के लिए सब कुछ कमा धमा के बीवी बच्चों के लिए लाते हैं, तो ऐसे मेल मच्छर भी यही कार्य करता है। वो भी भैया सबके लिए कमा धमा के लाता, मतलब गंदी गंदी जगहों पे बैठेगा, खाना पीना वहाँ से उठाएगा, ला के अपने परिवार का पालन पोषण करता है। ओके बेटा, आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन करा है कि अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? किसको? मकर रेखा को। Congo, Limpopo, Niger, Zambezi. Okay, तो देखो भैया, पहले तो समझो मकर रेखा होती कहाँ है। ये आपका है अर्थ, पृथ्वी, ऊपर आपका होता है नॉर्थ पोल, नीचे होता है आपका साउथ पोल, ठीक है, बीच में आपकी होती है भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा, कुछ भी आप बोल सकते हैं इसको, ठीक। इसके साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में ऊपर आपकी होती कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में होती है मकर रेखा। कितना? साढ़े तेईस डिग्री। और कहा कि मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो देखो मकर रेखा को लिम्पोपो नदी, कौन सी? लिम्पोपो नदी दो बार काटती है। Option number B is right. Africa की लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। और कांगो नदी एक है, अफ्रीका में एक नदी बहती कांगो, कांगो ये किसको काटती है भैया? ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। कांगो नदी किसको काटती है? भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। यानी मकर रेखा, सॉरी, ये जो आपकी बीच में रेखा बनी है ये है आपकी भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा को कांगो नदी, मकर रेखा को लिम्पोपो नदी और कर्क रेखा को भारत की माही नदी दो बार काटती है। और कर्क रेखा को भैया कौन सी नदी? कर्क रेखा को, कर्क रेखा को माही नदी दो बार काटती है। कौन सी? माही नदी दो बार काटती है। कोई दिक्कत? ओके। और कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। ठीक है, ये कितने राज्य हो गए? आठ राज्य आपके हो गए। मित्र पर गमछा झाड़, ये ट्रिक है, आप इससे लर्न कर सकते हैं। ठीक है, अब कह रहा है कि नाइजर नदी, नाइजर नदी अफ्रीका की सबसे बड़ी डेल्टा का निर्माण करती है। नाइजर नदी अफ्रीका के सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती है। इससे इसे रिवर ऑफ पॉम ऑयल कहा जाता है, इसे तेल नदी भी कहा जाता है अर्थात, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देना है। आते हैं अगले पर। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि फतेहपुर सीकरी में बादशाह अकबर ने निर्मित कराया था, क्या करवाया था? तो देखो भैया, मोती महल, पंच महल, रंग महल, हीरा महल। तो अकबर ने भैया क्या करवाया था? हीरा महल निर्मित करवाया था, सॉरी पंच महल निर्मित करवाया था। क्या करवाया था? पंच महल निर्मित करवाया था। कहाँ पे? तो आगरा, सॉरी आपका आगरा फतेहपुर सीकरी में करवाया था, यूपी। ठीक, तो देखो कह रहा अकबर ने सलीम जहांगीर के जन्म के बाद सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के प्रति आदर प्रकट करने के लिए आगरा के निकट फतेहपुर सीकरी की स्थापना की थी। पंद्रह सौ इकहत्तर में इन्होंने इसे अपनी राजधानी बनाया और फतेहपुर सीकरी में ही अकबर ने पिरामिड के आकार का पंचमहल यानी हवा महल का निर्माण करवाया था। ठीक है, अब ध्यान ये देना, मोती महल आपका कहाँ है? तो मोती महल भैया है लखनऊ में, लखनऊ में। रंग महल कहाँ है? तो रंग महल आपका कहाँ है? ये भैया राजस्थान में है। रंग महल कहाँ है? राजस्थान में। हीरा महल कहाँ है? ये दिल्ली में है। हीरा महल कहाँ है? दिल्ली में स्थित है। तो ये देखिए भैया आपका ये जो एक इमेज दिखाई पड़ रही है ये, ठीक है, ये आपका किसका क्या बना हुआ है? ये आपका पंचमहल बना हुआ है। तो पंचमहल किसने बनवाया था? अकबर ने बनवाया था। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन पे। ठीक, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि श्वेत क्रांति, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि श्वेत क्रांति संबंधित है अंडा उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, गेहूं उत्पादन से, मछली उत्पादन से। तो भैया श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। कह रहा श्वेत क्रांति भारत में उन्नीस सौ चौंसठ से पैंसठ में सघन पशु विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शुरू की गई थी। इसके अंतर्गत दूध के क्षेत्र में उत्पादकता बढ़ाने का कार्य किया गया था। ठीक है, मछली उत्पादन से आपकी कौन सी है? नीली क्रांति। नीली क्रांति किससे भैया? मछली उत्पादन से है। ठीक, अंडा उत्पादन से रजत क्रांति है, रजत क्रांति अंडा उत्पादन से। गेहूं उत्पादन से हरित क्रांति, हरित क्रांति किससे? गेहूं उत्पादन से। और कह दिया जाए तिलहन उत्पादन से, तिलहन उत्पादन से तो ये पीली क्रांति है। ठीक, उर्वरक उत्पादन से, उर्वरक उत्पादन से आपकी भूरी क्रांति है। और अगर कह दिया जाए अमृत क्रांति तो नदी जोड़ो परियोजनाओं से संबंधित है। लाल क्रांति मांस से संबंधित है। गोल क्रांति आलू से संबंधित है। ठीक है, सुनहरी क्रांति बागवानी से संबंधित है। कृष्ण क्रांति पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को आप अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। देखिए एक व्यक्ति, एक भैंस ये बनी हुई, एक व्यक्ति बना हुआ है और इसने डिब्बा लिया है दूध का।
ठीक है। और अगर एक यूपी सरकार एक पुरस्कार आपको देती है, मतलब दुग्ध उत्पादन क्षेत्र में गोकुल पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार? गोकुल पुरस्कार। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये पूछा भी जाता है कि गोकुल पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है, तो दुग्ध उत्पादन से। कौन सी सरकार देती है? यूपी सरकार। और एक आपका कलिंग पुरस्कार, कलिंग पुरस्कार आपका ये भैया विज्ञान के क्षेत्र से संबंधित है, इसे ओडिशा सरकार देती है। और एक भटनागर पुरस्कार, ये भी आपका विज्ञान के क्षेत्र से संबंधित है, इसे भारत सरकार देती है। और एक है आपका नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार, ये कृषि क्षेत्र से संबंधित है। ठीक है, तो ये बहुत सारे पुरस्कार हैं, इनको आप अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिएगा। ठीक, द्रोणाचार्य अवार्ड आपका खेल क्षेत्र में दिया जाता है गुरु जी को। तो देखो भैया अगला क्वेश्चन है, क्या किस अनुच्छेद के तहत भारत में वर्ष 1975 में आपातकाल घोषित किया गया था? किस अनुच्छेद के तहत? ठीक, तो दोस्तों अब ध्यान ये देना है कि अनुच्छेद एक, अनुच्छेद एक सौ बावन, अनुच्छेद दो सौ छियासी, अनुच्छेद तीन सौ बावन। तो भैया देखो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल घोषित किया गया था। ठीक है, क्या भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत भारत में वर्ष 1975 में आपातकाल की घोषणा की गई थी। इसके अतिरिक्त अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत कई राज्यों में आपातकाल की घोषणा समय-समय पर की जा चुकी है। अनुच्छेद एक में कहता है भारत राज्यों का संघ होगा। अनुच्छेद एक सौ बावन में राज्य की परिभाषा, अनुच्छेद दो सौ छियासी में माल क्रय और विक्रय कर अधिरोपण के विषय में संबंधित उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन भारत का एक राज्यपाल होगा। अनुच्छेद एक सौ इकसठ राज्यपाल के क्षमादान की शक्तियां, अनुच्छेद एक सौ दस धन विधेयक। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को आप अच्छे से क्लियर करते रहिएगा। और आपके लिए क्वेश्चन है, इसके कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके बताएंगे, देखते हैं कौन सा बच्चा सही जवाब देता है। आप बताइएगा कि उन्नीस सौ पचहत्तर में वन नाइन सेवन फाइव में भारत का प्रधानमंत्री पद पे कौन था? भारत का प्रधानमंत्री कौन था या कौन थी? ठीक है, प्रधानमंत्री कौन था? ठीक, तो ये आपका क्वेश्चन है। ओके, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? बताओ भैया, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? आपके अंदर खून का कार्य क्या होता है? अगर ऑक्सीजन का परिवहन करना, जीवाणुओं को नष्ट करना, रक्त अल्पता को रोकना, लौह को उपयोगी बनाना। तो बच्चा देखो, जो सही मायने में रक्त का कार्य होता है वो होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। ठीक है, ऑक्सीजन का परिवहन करना। क्या लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करता है। रक्त में लाल रंग ऑक्सी हीमोग्लोबिन युक्त रुधिर कणिकाओं के कारण होता है। ध्यान ये दीजिएगा, हमारा शरीर सॉरी हमारे हमारा जो ब्लड है ये दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक प्लेटलेट्स और एक रुधिर कणिकाएं।
अब प्लेटलेट जो होता है, सॉरी, एक रुधिर प्लाज्मा और एक आपका होता है रुधिर कणिकाएं। अब प्लाज्मा जो होता है ये तरल भाग होता है, कणिकाएं जो होती हैं वो ठोस भाग होता है। मानव शरीर में जो प्लाज्मा का परसेंटेज होता है वो 55 से 60% होता है और जो रुधिर कणिकाएं होती हैं वो 40 से 45% होती हैं। अब कणिकाएं थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कणिकाएं आपकी तीन होती हैं, डब्ल्यू बी सी, आर बी सी और प्लेटलेट्स। अब आर बी सी जो होती हैं रेड ब्लड कॉर्पसल्स होती हैं, डब्ल्यू बी सी जो होती हैं वाइट ब्लड कॉर्पसल्स होती हैं। डब्ल्यू बी सी का जो जीवन काल होता है 2 से 4 दिन होता है, आर बी सी का जीवन काल 120 डेज होता है, 120 दिन होता है। और दोनों का निर्माण आपका कहाँ होता है? बोन मैरो में ही होता है, बोन मैरो अस्थि मज्जा में। लेकिन आर बी सी का रेड बोन मैरो और डब्ल्यू बी सी का वाइट बोन मैरो या येलो बोन मैरो में होता है। ठीक है, ध्यान ये दीजिएगा कि जो आरबीसी होती है इनकी मृत्यु ब्लड में होती है, सॉरी डब्ल्यूबीसी जो होती है इनकी मृत्यु ब्लड में होती है, लेकिन जो आरबीसी होती है इनकी मृत्यु प्लीहा में होती है, स्प्लीन में होती है। और स्प्लीन को ही ब्लड बैंक कहा जाता है। ठीक है, ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है। बातें समझ में आ रही हैं, कोई दिक्कत? अब दो चीज़ें और समझ लीजिएगा, अगर आपके बॉडी में आरबीसी का अधिकता हो जाए तो क्या होता है, और आपके बॉडी में आरबीसी की कमी हो जाए तब क्या होता है। तो जब आपकी बॉडी में आरबीसी की अधिकता हो जाती है तो आपको एक बीमारी होती है पॉलीसाइथीमिया। कौन सी बीमारी? पॉलीसाइथीमिया। इसमें क्या होता है कि व्यक्ति की जो स्किन होती है, त्वचा होती है, इस पर रेड रेड रंग के धब्बे पड़ जाते हैं, लाल लाल कलर के चकत्ते या धब्बे बोल सकते हैं। और जो डब्ल्यू आरबीसी होती है इसकी कमी से एनीमिया हो जाता है, रक्त की कमी, खून की कमी हो जाती है। ओके, कोई दिक्कत? बोलो जल्दी, यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई? ठीक है, अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और ये देखिए आइए आपका आरबीसी दिखाया भी गया है। ठीक है, ये इमेज में देखो बना हुआ है ना आरबीसी वगैरह। ठीक, कोई दिक्कत बच्चा किसी को? आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित है? कैवल्य, अब मैं इतना बताऊं, कैवल्य पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति को कहा जाता था, लेकिन किस धर्म में कहा जाता था ये आप ध्यान दीजिएगा। अगर आप बौद्ध धर्म, जैन, हिंदू, सिख, तो भैया किसमें प्रचलित था? <coughs> सॉरी, जैन धर्म में प्रचलित था। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति को कैवल्य कहा जाता था। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति को कैवल्य कहा जाता था। और महावीर स्वामी ने 12 वर्षों की कठोर तपस्या की थी भैया, तब जाके इनको पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और कहाँ पे? ऋजुपालिका नदी के तट पर, और एक किस वृक्ष के नीचे? साल वृक्ष के नीचे इन्होंने पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति की थी। और इसी पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति के बाद ये कैवल्य कहलाए थे, कैवलिन कहलाए थे। अभी जो <coughs> सॉरी, जो महावीर स्वामी हैं, इनके बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान, और इनके जो डैडी थे, इनके पिता थे, उनका नाम था सिद्धार्थ। और ध्यान दीजिएगा, यहाँ इनके पिता का नाम सिद्धार्थ है और वहाँ गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था।
बातें समझ में आ रही? यहाँ इनकी पत्नी का नाम यशोदा था और वहाँ उनकी माता का नाम यशोधरा था। ठीक है, चीजें समझ में आ रही। यहाँ पे वर्धमान के जो सबसे पहले अनुयायी बने थे जैन धर्म के, इनके दामाद बने थे, क्योंकि इनके एक पुत्र जमाल और एक पुत्री जमाली थी। तो इनका जो दामाद था वो था जमाल, तो जमाल इनके सबसे पहले धर्म के अनुयायी बने थे। और बौद्ध धर्म में उनकी मौसी महामाया सबसे पहली बौद्ध धर्म के अनुयायी बनी थी। क्यों? क्योंकि उनकी माँ गौतम बुद्ध लगभग वन वीक के होते हैं तो इनकी माता की मृत्यु हो जाती है और इनका पालन पोषण कौन करता है? इनकी मौसी महामाया करती हैं। बातें समझ में आ रही हैं? कोई दिक्कत किसी को? एक पॉइंट और नोट करिएगा, ये आप सुन लीजिएगा। अगर पूछा जाए कि महावीर स्वामी ने अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिया था, तो इन्होंने दिया था प्राकृत भाषा में या अर्धमगधी में। और अगर कह दिया जाए कि गौतम बुद्ध ने किस भाषा में दिया, तो उन्होंने पाली भाषा में दिया था। बातें क्लियर हुई यहाँ तक? कोई दिक्कत? और ये देखिए भैया, इमेज में आपको महावीर स्वामी बने हुए दिखाए गए हैं। कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? ऑप्शन है मुंडकोपनिषद, कठोपनिषद, छंदोग्य उपनिषद, इनमें से कोई नहीं। तो देखो भैया, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक स्तंभ, उसके नीचे एक वर्ड लिखा होता है सत्यमेव जयते। ठीक है, तो भैया देखो कहाँ से लिया गया? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ठीक, अब ये जो मुंडकोपनिषद है ना, सबसे पहली बात तो आप ध्यान दीजिए उपनिषद होता क्या है। तो उपनिषद अब बोल सकते हैं कि गुरु के समीप बैठकर एकांत में ली जाने वाली शिक्षा, ऐसी शिक्षा जो एकांत में बैठकर ग्रहण की जाती है उसे उपनिषद कहा जाता है। और उपनिषदों की संख्या कितनी थी भैया? 108 थी, 108 थे। उपनिषद कितने थे? 108 थे। पुराण कितने थे? पुराण भैया 18 थे। स्मृतियाँ कितनी थी? स्मृतियाँ आपकी 18 थी। सबसे प्राचीन स्मृति मनुस्मृति थी। पुराण कितने थे? 18 थे। ठीक है, तो इतनी चीज़ें क्लियर। और इसमें एक छठी स्मृति है जिसको कहा जाता है नारद स्मृति। नारद स्मृति जो किस वंश की जानकारी देती है? गुप्त वंश की जानकारी देती है। तो ओके, स्मृतियों की संख्या कितना है? 18 है। उपनिषद कितने हैं? 108 है। और अगर कह दिया पुराण कितने हैं तो आपके 18 ही है। ओके बच्चा, अब देखो ये जो मुंडकोपनिषद है ना, ये 10वें नंबर का उपनिषद है। किस नंबर का? 10वां सबसे छोटा उपनिषद माना जाता है। तो सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय वाक्य कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। इस आदर्श वाक्य को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह अशोक की लाट यानी सारनाथ से गृहीत किया गया है। मुंडकोपनिषद देखो लिखा सबसे छोटा उपनिषद भी है। ठीक है, कठोपनिषद, यम नचिकेताख्यान, छंदोग्य उपनिषद। और ये जो छंदोग्य उपनिषद है ना, इसमें भगवान विष्णु के 39 अवतारों का उल्लेख मिलता है, जबकि पुराणों में भगवान विष्णु के 10 अवतारों का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो छंदोग्य अद्वैतवाद के सिद्धांत से चार सत्य महावीर जियो और जीनो दो का नारा दिया था। महावीर ने कौन सा नारा दिया था? जियो और जीने दो। ये नारा किसने दिया था? तो महावीर स्वामी ने दिया था। ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक? आते हैं भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है आपका, कह रहा कि सितारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण, सितारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण हाइड्रोजन एवं हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन, हीलियम का हाइड्रोजन में परिवर्तन, रेडियोधर्मी पदार्थों का क्षय, ऑक्सीजन की अधिकता जो जलने में सहायक है तथा ऊर्जा उत्पन्न करती है। तो भैया देखो, हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन सितारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण है। आप जानते हो सूर्य, सूर्य कैसा भैया, पीले कलर का, सूर्य में जो ऊर्जा का स्रोत है ना वो क्या है, हीलियम और हाइड्रोजन गैसें ही है, ठीक है। और अगर कह दिया जाए सूर्य में जो ये ऊर्जा का स्रोत है किस अभिक्रिया पर आधारित है, तो नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर आधारित। सूर्य की अपार ऊर्जा का स्रोत क्या है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है, ठीक है। ध्यान ये दीजिएगा कि तारों की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन हीलियम में निर्माण करती है, ठीक है। आते हैं भैया अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी? भील विद्रोह, कोल विद्रोह, रंपा विद्रोह, संथाल विद्रोह। तो भैया कौन सी घटित हुई थी? भील विद्रोह। कौन सी घटना? भील विद्रोह। Option A number is right. Bhil विद्रोह यहाँ से यहाँ तक खानदेश महाराष्ट्र के आदिवासियों के कृषि संबंध कष्टों और नई सरकार के भय के कर के विद्रोह में इसका नेतृत्व किया गया था। ओके, 1825 में शिवराम के नेतृत्व में इन्होंने पुनः विद्रोह नेतृत्व किया था। ओके, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन क्या रहा है कि तिरु तिरु तिरुकुलर नामक प्रसिद्ध ग्रंथ के संकलनकर्ता कौन है? कालिदास, तिरुवल्लुवर, कबीर, मीराबाई। तो भैया कौन से हैं? Option number B is right, Thiruvalluvar है, ठीक है। ये तमिल भाषा में रचित है जिसमें नीति शास्त्र का वर्णन किया गया। इसके रचयिता तिरुवल्लुवर हैं, ठीक है। और इसमें विषय, त्रिवर्ण, आचार संहिता, राजनीति, आर्थिक जीवन प्रणय आदि चीजें संबंधित हैं। कोई दिक्कत यहाँ तक? बोलो जल्दी। अगला भैया कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रह का रंग नारंगी और उस पर सफेद रंग की धारियां बैंड है? नारंगी और सफेद रंग का है। तो option A Mangal, option B Shani, option C Brihaspati, option D Shukra. तो कौन है भैया? बृहस्पति है, जुपिटर सबसे बड़ा ग्रह, ठीक है। कह रहा है बृहस्पति का रंग नारंगी है, उस पर सफ़ेद धारियां हैं, उस पर कैसी धारियां हैं? सफ़ेद। बृहस्पति सूर्य से दूरी के क्रम में पांचवां और सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसके वायुमंडल में मुख्यतः हाइड्रोजन, हीलियम गैसें हैं। ओके, इसके यूरोपा, कैलिस्टियो, गैनीमेड समेत सड़सठ उपग्रह हैं, ठीक है। और ये जो गैनीमेड है ना, ये बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह है, सबसे बड़ा उपग्रह है, ठीक है। और दोस्तों उम्मीद है जहां तक वर्तमान में ये सड़सठ आप काट दीजिए, सेवेंटी नाइन उपग्रह समथिंग बृहस्पति के हो गए हैं, ठीक है। क्योंकि इस, इसके उपग्रह की आए दिन खोज हो रही, कम ज़्यादा हो रहे हैं, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? बोलो जल्दी। मंगल ग्रह ये लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। किस ग्रह के? लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन, सांझ का तारा, भोर का तारा, सबसे गर्म ग्रह है, प्रेशर कुकर, ये सब किसको कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है, ठीक है।
आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? जमाली, योसुद, विपिन, प्रभास। तो भैया कौन थे? जमाली थे। जमाली जो इनके कौन थे? दामाद थे। करा महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान। इनका पालन पोषण राजसी वातावरण बड़े लाड प्यार से हुआ था। युवा अवस्था में कौंडिल्य गोत्र की कन्या यशोदा से इनका विवाह हुआ था। उन्हें अड़ोज्या प्रियदर्शनी नाम की एक पुत्री हुई थी। ठीक है, और भैया अगर कह दिया इनका विवाह, इनकी जो पुत्री उनका विवाह जमाली के साथ हुआ था। वह प्रारंभ में उनका शिष्य बना, किंतु उसने जैन धर्म के बाद भेद उत्पन्न कर दिया था। कोई दिक्कत यहाँ तक? और ये भैया आपके महावीर स्वामी बने हुए हैं। ठीक है, तो अगर कह दिया महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था, तो आप बताओ इनके दामाद जमाली थे। ठीक है, कोई दिक्कत? और ये कौन थे? ये चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे। ठीक है, और प्रथम कौन थे? ऋषभदेव, जिन्होंने जैन धर्म की स्थापना की थी। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? बच्चों के शोषण, भैया 6 से 14 साल तक के बच्चों को जो फैक्ट्री वगैरह में काम करवाते हैं उन सब पे प्रतिबंध लगाने वाला अनुच्छेद कौन सा है? तो कह रहा मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 23, अनुच्छेद 24। तो देखो भैया सबसे पहली बात तो अगर कह दिया जाए अस्पृश्यता का अंत किसमें है, तो अस्पृश्यता का अनुच्छेद 17 में है। अगर कह दिया जाए अनुच्छेद 19 में क्या है, तो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ठीक है, अगर आपसे कह दिया जाए कि अनुच्छेद 23 में, तो आप बताओगे मानव के प्रति दुर्व्यवहार और बालात् श्रम पे रोक, तो कौन सा है? अनुच्छेद 23। ठीक है, अनुच्छेद 23 option number C is right. Okay, अनुच्छेद 24 में बालकों के संकटपूर्ण नियोजन में प्रतिषेध लगाने से ये रिलेटेड है। ठीक है, अर्थात अगर कह दिया जाए कि 6 से 14 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं इनको कारखाने अथवा किसी अन्य जोखिम भरे कार्यों में लगाने से प्रतिबंधित किया गया है। कोई दिक्कत किसी को? आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बीजापुर के सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह की समाधि कहाँ है? बीजापुर के सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह की समाधि, तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह का मकबरा, गोल गुम्बद, गियासुद्दीन का मकबरा, शेर शाह का मकबरा। तो भैया ये जो है ना, ये गोल गुम्बद का मकबरा है। कौन सा मकबरा है? गोल गुम्बद का मकबरा है। गोल गुम्बद का मकबरा कहाँ है? तो कर्नाटक के बीजापुर में स्थित है। ठीक है, और यह बीजापुर आदिल शाही वंश के सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। गोल गुम्बद इंडो इस्लामिक वास्तुकला का एक महत्वपूर्ण स्मारक है। और शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ है भैया? तो ये सासाराम सासाराम बिहार में स्थित है। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है? सासाराम बिहार में। ओके, आते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लीचिंग पाउडर का सर्वाधिक सक्रिय घटक कौन सा है? ब्लीचिंग पाउडर का सर्वाधिक सक्रिय घटक कौन सा है? ओके, देखो option number A iodine, option number B calcium hypochlorite, option number C nitric acid, option D ammonium sulphate. तो कौन सा भैया? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर का सर्वाधिक सक्रिय घटक कैल्शियम हाइपोक्लोराइड है। इसका रासायनिक सूत्र सी ए ब्रैकेट में ओ सी एल टू है। ठीक है, और ब्लीचिंग पाउडर से बुझे हुए चूने से क्लोरीन गैस प्रवाहित होता है। ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग जल की शुद्धता, जल की अशुद्धता को दूर करने में किया जाता है। जैसे स्विमिंग पूल वगैरह के पानी को शुद्ध करने में ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है। इससे अमोनिया गैस भी निकलती है। ठीक, तो ये ब्लीचिंग पाउडर की इमेज आपके सामने बना दी गई। ओके, देख लीजिएगा। ठीक, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन करा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है भैया? अढ़ाई दिन का झोपड़ा आगरा, अजमेर, अहमदाबाद, माउंट आबू। पहले तो बताइए अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया किसने था, ये आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था। ठीक है, तो देखो भैया अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? ये अजमेर में स्थित है। कहाँ स्थित है? अजमेर। और अजमेर कहाँ पड़ता है? राजस्थान में स्थित है। ठीक है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर में। अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में स्थित है। इसका निर्माण किसने करवाया था? तो ये लोग आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, ओके। और अगर कह दिया जाए भैया कि ये जो अढ़ाई दिन का झोपड़ा है, तो हम हिंट दे दे रहे हैं, इसको गुलाम वंश के एक शासक ने बनवाया था। गुलाम वंश के शासक ने बनवाया था। आप लोग बनाइए, बताइएगा उस शासक का नाम क्या था। और ये देखिए इमेज में आपको अढ़ाई दिन का झोपड़ा दिखाया गया है। ठीक है, इतने दिन में इसको कंप्लीट करवा दिया गया था। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि लीना नदी किस देश से होकर बहती है? लीना नदी, ठीक है, चीन, यूएसए, रूस, ब्राजील। तो भैया लीना नदी आपकी रूस से बहती है। किस देश से होकर बहती है? रूस से। लीना नदी रूस से होकर बहती है। यह विश्व की ग्यारहवीं सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई चौवालीस सौ किलोमीटर है। यह बैकाल पर्वत से निकलकर आर्कटिक लैपटॉप सागर में गिरती है। ठीक है, अब विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो नील नदी है। और विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो अमेजन है। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है और दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आप क्लियर करके रखिएगा। ये देखिए मैप में आपको दिखाया गया है, इसको आप अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। तो बच्चा देखो लास्ट क्वेश्चन है, करा निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र है? प्राकृ सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है? कृत्रिम मतलब आर्टिफिशियल, जो खुद से बनाया जाए। ऑप्शन ए धान का खेत, वन, घास का मैदान और झील। तो देखो भैया यहाँ पे धान, धान आर्टिफिशियल रूप से तो है, लेकिन ये नेचुरल रूप से नहीं है, प्राकृतिक रूप से ये नहीं है, ठीक है। अगर आप प्रश्नगत विकल्पों में धान का खेत, ये सभी क्या है, आर्टिफिशियल, लेकिन प्राकृतिक रूप से जैव विविधता नहीं पाई जाती। वन, झील तथा घास के मैदान प्राकृतिक परितंत्र के उदाहरण हैं। ओके, और ये दोस्तों इसी के साथ आपका सेशन होता है कंप्लीट। और ये देखो बच्चे लोग धान लगा रहे हैं, ठीक है, आप ये इमेज देख लीजिएगा, ऐसे ही धान की खेती की जाती है। ओके, तो इसी के साथ ये सेशन होता है कंप्लीट। और दोस्तों अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको वास्तव में वीडियो पसंद आई तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।